आज का वर्ड है Quibble. Quibble का आप वर्ब या क्रिया के रूप में यूज कर सकते हैं। Quibble का पहला मीनिंग होता है to argue or complain about small unimportant details, छोटी छोटी बातों पर बहस करना या शिकायत करना। छोटी और महत्वहीन बातों पर बहस करना या शिकायत करना, इसे हम अंग्रेजी में Quibble कहते हैं। वही इसका सेकंड मीनिंग है to evade the truth of a point by raising irrelevant objections, बेकार की आपत्तियां उठाकर सच्चाई से बचना। सच्चाई से बचने के लिए तर्क करना या बेकार की आपत्तियां उठाना, इसे हम Quibble कहते हैं। तो आइए इसे बेहतर समझने के लिए कुछ sentence examples with the word quibble देख लेते हैं। अगर आप कहना चाहते हैं कि वह छोटी छोटी बातों पर बहस करता रहता है, तो इंग्लिश में इसका सेंटेंस होगा He keeps quibbling over minor details. He keeps quibbling over minor details. या फिर आपको कहना है कि उसने मुद्दे को टालने के लिए छोटी छोटी बातों पर बहस की, तो आप कहेंगे He quibbled over trivial matters to avoid the issue. He quibbled over trivial matters to avoid the issue. तो आइए अब देखते हैं Quibble के Synonyms या समानार्थी शब्द क्या हैं। निटपिक, छोटी छोटी बातों पर आपत्ति करना। स्प्लिट हेयर्स, बाल की खाल निकालना। बिकर, तकरार करना। कैविल, बिना कारण आपत्ति उठाना। वही Quibble के Antonyms या विलोम शब्द हैं। अग्री, सहमत होना। कॉन्कर, एकमत होना। एक्नॉलेज, स्वीकार करना। एक्सेप्ट, मान लेना। तो सिंपल शब्दों में Quibble का मतलब होता है छोटी छोटी बातों पर बहस करना, बेकार की आपत्तियां उठाना, कमी निकालना, टाल मटोल करना, बाल की खाल निकालना। अब आपकी बारी, नीचे कमेंट में आप Quibble शब्द से सेंटेंस बनाकर बताएं। Thank you for watching this video. Meet you next time.